का राम जी बनौले बड़े हो।
अरे साबुन लगावेलू की मटिए में गुन बा।
गोरे गोरे गाल पर ओठ में हरून बा।
राकेश मिश्रा, जी हाँ, राकेश मिश्रा ने वाकई कई एक वर्षों बाद, मतलब देर आए लेकिन दुरुस्त आए, समझे कि नहीं? और अगर सुबह को भुलाया शाम घर आ जाता है, उसे भुलाया नहीं कहते हैं। जी हाँ, राकेश मिश्रा रॉक स्टार आजकल लोग उन्हें कह रहे हैं, क्योंकि रॉक कर रहे हैं भाई, समझे कि नहीं, हिला कर रखे हैं इंडस्ट्री को। और वर्षों बाद, मतलब 10-15 सालों बाद राकेश मिश्रा ने भोजपुरी को समझा है कि लोगों को चाहिए क्या,
कवना शोरूम के पेन्हे लुका पड़ा,
इंडस्ट्री को चाहिए क्या, और इंडस्ट्री को चाहिए अभी जो राकेश मिश्रा कर रहे हैं। मतलब राकेश मिश्रा जिस प्रकार से फॉर्म में और अपने अंदाज में लौटे हैं, पवन खेसारी को कुछ वर्ष बाद ऐसे अगर करते रह गए ना तो नाक में दम कर देंगे भाई राकेश मिश्रा, चाहे कोई भी स्टार हो। राकेश मिश्रा हर लोग अपने जगह पे अलग अलग है, लेकिन विशेषकर हम कह रहे हैं ना कि राकेश मिश्रा जो आज कर रहे हैं पिछले दो तीन चार महीनों से, अगर लगातार वर्षों तक ऐसे करते रह गए ना तो अच्छे अच्छे कलाकारों के नाक में दम कर देंगे भाई।
साबुन लगावेलू की।
पिछले ही दिनों इनका एक गाना आया था गिरिराज म्यूजिक से, जिस गाने का नाम था कि साबुन लगावे लू कि मटिए में गुन बा।
साबुन लगा ले लुकी मटिए में गुण बा।
भाई माटी का गुण तो हर किसी, हर लोग जानता है भाई। साबुन जब पैदा नहीं ना हुआ था, साबुन जब बना नहीं था तो लोग माटी से ही नहाते थे, और माटी का गुण इतना है कि वाकई साबुन से बढ़िया है। तो राकेश मिश्रा है, साथ में मॉडल है एकदम ब्यूटीफुल अदाकारा कोमल सिंह, इसमें मॉडल है और एकदम बेहतरीन गाना, और जैसा उनका अभी एकदम लुक रह रहा है और देसी अंदाज, वर्जन, टोन और लिरिक्स का तो बात ही एकदम अजूबा है यार।
कौन बलिया जे कनवा में झूले,
हर शब्द में हर लाइन में एकदम कहानियां ही कहानियां है। लड़कियों को देखकर कह रहे हैं कि आखिर इतना खूबसूरत गोर नार हो कैसे, साबुन ही लगाती हो ना कि माटी से कोई नहाती हो। मतलब ताबड़तोड़ गाना जो सोशल मीडिया पे देखिए, गाने ट्रेंड करना बहुत बड़ी बात नहीं है। आप लोगों को मैं बता दूं, गाना अगर बज गया, लोगों को भा गया और एक सोसाइटी को, एक भोजपुरी के श्रोता को अगर अच्छा लगा, स्वच्छ लगा, साफ सुथरा लगा, उससे बढ़िया ट्रेंड क्या हो सकता है मेरे भाई, जो राकेश मिश्रा दे रहे हैं। अगर गाने को नहीं सुने हैं तो गिरिराज म्यूजिक पे जाइए, गाने को सुनिए, एकदम ताबड़तोड़ गाना भाई। अगर खुश दिल नहीं हुआ ना तो समझिए कि आप अश्लील गाने ही पसंद करते हैं, समझे कि नहीं। अगर हाँ, हमारे मानसिकता से, हमारे व्यू से और हमारे टेंडेंसी से चलेंगे तो मैं तो इस गाने को यार 10 में 10 अंक देता हूं। हर तरीके से, वीडियोग्राफी, लिरिक्स, एक्टिंग, सब कुछ की बात की जाए तो एकदम ताबड़तोड़ है, कहीं से नंबर काटने लायक नहीं है। इस गाने को लिखे हैं वही उनका जो अभी लगातार लिख रहे हैं, भाई का नाम है आजाद सिंह, समझे कि नहीं। और इसके म्यूजिक बनाया है विशाल सिंह। क्या ही बताएं यार, गाने ने एकदम तहलका मचा दिया। गाने को नहीं सुने हैं तो सुन लीजिए।
तना गोराई कवना।
जनम के पुन बा।
बाकी आपको अच्छा लगा होगा उम्मीद था, तो गाने को लोगों तक भी पहुंचाइए, जन जन तक पहुंचाइए, ताकि भोजपुरी श्रोता समझे, जाने और विचार करे कि गाने हो तो ऐसे, ना कि लंपट के जैसे, समझे कि नहीं। तो राकेश मिश्रा जी आपको बधाइयां, शुभकामनाएं। आप अपने भोजपुरी भाषा को समझने के लिए, लोगों को, ट्रेंड को, लोगों के पसंद को और लोगों के चल रही इस दौर में स्वाद को जानने के लिए। तो वीडियो को शेयर कीजिए दूर दूर तक, कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये गाना कैसा लगा। हमें तो बड़ा मजा आया भाई, हम एक बार नहीं, अब तक अभी तक 10 से 12 बार गाने को सुन चुका हूं, समझे कि नहीं। एकदम ताबड़तोड़ जो ये लाइन है ना, पहला साबुन लगावे लुकु मटिए में गुनबा, एकदम मतलब गजब ही है यार। बाकी डांस, साथ में कोरस करने वाले, वीडियो की क्वालिटी, सब कुछ मजा आएगा। बाकी विदा लेना चाहेंगे, नमस्कार, प्रणाम रहेगा और जय मगध, जय बिहार रहेगा।